हेलो फ्रेंड स्वागत आपका मेरे चैनल दा नीटिंग ट्रेंड में फ्रेंड आज हम दो को लड़का स्वेटर का डियाइन सिखेंगे एक दम नियू और बहुत ही आसान डियाइन दे करा हैं हम तो इसको बनाने के लिए आप बॉडर जो भी बनाईएगा अपना मन पसंद बनाईएगा और इसके लिए फंदा लिजेगा तो थिरी के मुल्टिपल में फंदा लिजेगा एक फंदा आप इसमें इस्ट्राल लिजेगा है तो फ्रेंड ये डिजाइन बॉडर बनाने के बाद इसी के बाद शुरू करेंगे और ये डिजाइन आपको अच्छा लगएगा तो आप लाइक कर दिजेगा मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजेगा तो इसके लिए देखिए रहे हैं तो सीधा से दूसरे कलर से आप बनाईएगा तो एक फंदा आप सीधा बुनिएगा तो फ़र्ष्ट वाले फंदा को बुन लिजेगा तो यहाँ पर देखिए एक फंदा सीलिफ किया है । यहाँ पर एक फंदा और बुनें गे ठीखिए यह बहु जरूसर रहा है अब यहाँ पर हम पर परको आगे करेंगे त्योंचि नहीं azt आपको इतना पसंद आएगा फ्रेंट एदा मासान डिजाइन है और एक फंदा को हम सिलिप करेंगे ठीक है इसके बाद हम फंदा को आगे रहने देंगे फंदा को हम पीछे नहीं करेंगे और इसको हम सीधा इस तरह से लेंगे और इसको सीधा बून लेंगे, तो एक फंदा हम सिलिप किये हैं, इसके उपर से ये इसके लड़का फंदा आना चाहिए, ठीक है, एक फंदा हम और बून लेंगे, यहाँ पर दो फंदा बून लेंगे, ठीक है, उसके बाद हम फिर फंदा को आगे करेंगे, इसको हम सिलिप क फिर फंदा को हम आगे करेंगे, एक फंदा सिलिप करेंगे, और दो फंदा को हम सीधा बुल लेंगे, एक, दो, ठीक है, फिर फंदा हम आगे करेंगे, इसको हम सिलिप पर लेंगे, लास्ट वला जो आएगा, तो उसको सिलिप कर लिजेगे, और दूसरा फंदा को बुल लें इसको इल्टा सैट से भी ध्यान देजिएगा। उल्टा सैट से हम यह फर्स्ट वाले फंदा जो है इसको हम सिलिप किये थे» एक फंदा दोने थे सिधह इसका हुम잡 कर लेंगे ठीक है और जो पन्दाब को हुम took कि इस ःटा overs année से भी तरफा यहां से यहां से लेगा धास अन। इस तरह बून एक्टटे लाइएगा तटां पर यहां पर दू पन्दा जो हम बोने हुए थे उसको हम बोन लेंगे दो फन्दा को कि दो फंदा हम उल्टा बुन लिए तो फिर हम इसी पैटन को आगे रिपीट करेंगे तो आगे रिपीट करेंगे तो इसको इस तरह से इसे सिलिप करेंगे और इस फंदा को हम उपर से लाएंगे इसके वाद हम दो फंदा को हम उल्टा बुन लेंगे इसी तरह हम पुरी सलाई इसी पैटन को रिपीट करेंगे उल्टा सैट से अब हम सीधा साइट से बना रहा है तो सीधा साइट से इसको हम देखिए अब हम पीला वला से बनाएंगे यहां पर हम इससे बनाएंगे तो दो सलाई है इससे बना लिये हैं दो सलाई बन गिया है अब देखिए यहां पर पीला वला से बनाएंगे तपिला वाला से जो हम बुने हैं सब को सीधा बुन लेंगे इस तरह में हम पूरी स्लाइस सीधा बुन लेंगे जो शिलिप किये हैं उसको भी हम इस तरह से सीधा बुनेंगे कि यहां पर शिलिप किये हैं इसको इस तरह से ऐसे एक फंदा बुनेंगे यह पूरी स्लाइस सीधा इस तरह से बुन लेजिएगा अब हम उल्टा सैट से बना रहे हैं तो उल्टा सैट से इसको हम उल्टा बनेंगे आप यहां पर हम दो सला यह बना है दो सला हम पीला बना है ठीक है अब हम दूसरा डेजाइन बनाने के लिए देखिए यहीं से आप सुरू किजेगा जो हम बनाये हुए हैं तो यहां से फिर इसी पैटन को दूसरा रिबीट किजेगा यहां से से पैटन जो यहां बना है फर्स्ट में तो अब हम फिर रेखिए तीन फंदा बुनेंगे एक फंदा को आगे करेंगे इसको इस तरह से सिलिप परेंगे उसके बाद दो फंदा को बुन लेंगे फिर फंदा को हम आगे करेंगे इस फंदा को सिलिप किजेगा जो सिलिप किये थे वही उसके बाद फिर यहां से दो फंदा बुन लेंगे फंदा आगे करेंगे इसको सिलिप करेंगे जो सीधा बला आएगा फिला में आप जिस किलर से बनाईए तो देखे फ्रेंड एक इतना असान डिजाइन है और देखने में बहुत प्यारा बहुत कितना सुन्दर लग रहा है तो बनाने के बादे डिजाइन देखिए यहां पर कितना प्यारा लग रहा है और इसको बनाईएगा जब आप तो इसमें जो फंदा लीजिएगा तो जीसे कि आप बॉर्डर के बाद ज्यादा फंदा कुछ दस फंदा या 15 फंदा ऐसे बढ़ाते हैं उसमें आप कम बढ़ाईएगा क्योंकि यह दिजाइन थोड़ा फैलेगा इसमें यहां पर बॉर्डर बनाने के बाद ज्यादा नहीं बढ़ाईएगा नहीं तो बहुत ज्यादा लूज हो जाएगा यह और देखिए कितना असान डीजाइन है देखने में कितना प्यारा है यह दिजाइन आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कर दिजिएगा मेरे चैनल पर पहले बाड़ा हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए डिजाइन के साथ